Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में क्लास टेंथ मैथ का चैप्टर नंबर फोर यानी कि Quadratic Equations के वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज हम देखेंगे जो लगातार कंटिन्यू आपसे CBSE board exam में बल्कि अदर किसी भी एग्जाम में किस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। दोस्तों अगर आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ साथ हमारे आप हमारे बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आने वाली जो वीडियो का नोटिफिकेशन होगा ना वो आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगा। तो देखिए एग्जाम में काफ़ी कम समय बचा हुआ है, तो आप अपनी तैयारी को एक्यूरेट एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही करिएगा, प्रीवियस ईयर लगाइए और मोस्टली ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो आप प्रैक्टिस सेट का ही आप यूज़ करिएगा, ओके, जिससे कि आपकी टाइमिंग का भी आपको पता लग जाएगा हम कितने समय में कितने से क्वेश्चन ज़्यादा हम कर रहे हैं, ठीक है। तो हम आपको ऐसे ही डेली हर एक चैप्टर के आपको ऐसे ही क्वेश्चन हम प्रोवाइड कराते रहेंगे, तो आपको ज़्यादा इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं है और ज़्यादा कुछ भी न्यू पढ़ने की अब आपको ज़रूरत नहीं, जो आपने पढ़ रखा है सिर्फ उसी का आप रिवीजन करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। दोस्तों अगर आप चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ओके। तो नाउ देखो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, मैंने क्या कर रखा है सारे क्वेश्चंस को ऑलरेडी मैंने सॉल्व कर रखा है, तो आप चाहे इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, चाहे आप इनको पॉज कर करके अपनी कॉपी पे नोट कर सकते हो। ऐसे ही क्वेश्चन दोस्तों आपसे पूछे जाएंगे बच्चों, देख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये प्लेलिस्ट आपकी रहने वाली है। तीन क्वेश्चन चैप्टर का जो वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन आपका है find the value of p so that the quadratic equation p x x minus three plus का nine is equal to zero has two equal roots. आपको क्या करना, नेचर ऑफ रूट्स के जितनी भी आपकी प्रॉपर्टीज़ होती हैं उनको आप लर्न करके जाइएगा। आपको पक्का एक ऑब्जेक्टिव में या तो आपको शॉर्ट क्वेश्चन में आपको एक क्वेश्चन देखने को हंड्रेड वन परसेंट आपको वहाँ पे मिलेगा। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, इस इक्वेशन को यहाँ पे लिख रखा है सब, फिर मैंने क्या किया है मल्टीप्लाई किया पी एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री पी एक्स प्लस का nine is equal to zero. अब जो इक्वेशन के जो रूट है वो इक्वल है, इक्वल रूट्स के लिए आपका डिस्क्रिमिनेंट यानी कि डी जो होता है वो जीरो के इक्वल होता है, तो डी is equal to आपका होता है वी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी। यहाँ से इजीली कंपेरिजन करके ए बी सी की वैल्यू यहाँ से निकालिएगा और यहाँ पे आपको रख देना है। फिर बाकी बाद जो भी बचेगा आपकी वो सिंपल सी आपकी कैलकुलेशन रह जाएगी दोस्तों, वो आपको आसानी से आती भी होगी और कर भी होगी, इतना मैं मान के चल रहा हूँ, इतना बेसिक तो आपका क्लियर होगा। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो you will get P zero and P four. तो जो पी की वैल्यू होगी वो हमारी फोर होगी, because अगर हम पी को हम जीरो ले लेंगे तो Quadratic Equation बनेगा नहीं, क्योंकि एक्स स्क्वायर वाला जो कॉफिशिएंट है वो आपका यहाँ पे जीरो नहीं हो सकता है। तो देखिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर टू आपका ये रहा, और नेचर ऑफ रूट से किस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट तरीके से कैसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं वो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। देखिए question number two, for what value of k, k की किस वैल्यू के लिए the roots of the quadratic equation Are equal, के की किस वैल्यू के लिए इस इक्वेशन के जो रूट्स हैं वो आपके इक्वल होंगे ये बताना है। कहाँ कहाँ ये पूछे गए हैं, किस किस तरीके से डिजिटें बदली हैं। दोस्तों हर बार एग्जाम में कंटिन्यू Quadratic Equation से क्वेश्चन यही बन रहे हैं। तो देखिए करना है क्या, सबसे पहले आपने मैंने क्या कि इक्वेशन यहाँ पे लिख लिया है, फिर इक्वल रूट्स हैं तो आपका जो डिस्क्रिमिनेंट डी होता है वो आपका जीरो होता है, D is equal to zero, यानी कि बी स्क्वायर माइनस का four A C is equal to आपका यहाँ पे जीरो हो जाएगा। तो कंपेरिजन करके वी ए बी सी की वैल्यू आप यहाँ पे रख दीजिएगा, फिर देखो होल स्क्वायर ओपन होगा, फिर मल्टीप्लाई करना है, फिर बची हुई कैलकुलेशन। ओके, तो कि you will get K is equal to five n minus का थ्री। तो ये क्वेश्चन आपका टू मार्क्स में हो गया। अगर यही क्वेश्चन आपसे लॉन्ग में पूछा जाएगा तो आपसे बोलेगा तो आप इसके रूट्स भी आप बता दीजिएगा, अगर आपने के निकाली है तो इसके रूट्स क्या होंगे ये आपको बताने हैं। तो इक्वल रूट्स के लिए जो आपके जो फॉर्मूला होता है दोस्तों वो आपका होता है K x is equal to minus का वी अपॉन टू ए। ये आपका होता है रूट्स निकालने के लिए। के की वैल्यू निकालने के बाद आपसे पूछ लिया जाए तो इसके जीरो भी आप बता दीजिए। तो आपने जो के की वैल्यू निकाली है आप चाहे डायरेक्ट Quadratic Equation में वहाँ पुट कर दीजिए, आपको एक इक्वेशन मिल जाएगा। अदरवाइज आप इसको भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, x is equal to minus का b upon two A C भी आप क्या होता है माइनस का b upon two A, v आपका यहाँ पे के प्लस वन और ये आपका यहाँ पे टू के प्लस फोर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ से आप इसके रूट्स भी निकाल सकते हो। अदरवाइज क्या करना है, आपने जो के की वैल्यू निकाली थी ना फाइव, वो आप इस इक्वेशन में रख दीजिए, फिर आपको एक Quadratic Equation मिलेगा, फिर आप उसको सॉल्व करके आप वहाँ पे जीरो बता सकते हो। ठीक है, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फोर। और प्रूफ करने के लिए भी आपका एक क्वेश्चन आ सकता है। ओके, तो ना क्वेश्चन आपका if the roots of the quadratic equations, ये आपको इक्वेशन गिवन है और वो भी आपका इक्वल दे रखे हैं, तो आपको प्रूफ करना है two A plus two A is equal to B plus का सी। ओके, रूट जीरो इक्वल है तो डी जीरो होगा, डी का मतलब क्या होता है बी स्क्वायर माइनस का four A C is equal to zero. आप यहाँ से कंपेरिजन करिए, ए आपका ए माइनस बी, बी आपका बी माइनस सी, सी आपका सी माइनस ए। तो यहाँ पे आपको रख देना है, होल स्क्वायर ओपन होगा, फिर आप इनका सिंप्लीफाई करोगे तो आप यहाँ पे देखोगे four A square B square minus का टू ए वाली फॉर्म बनेगी, ये बनेगा आपका A plus B plus C का जो फॉर्मूला जो नाइन्थ में होता था उसके अकॉर्डिंग हम बनाएंगे two A minus B minus C का होल स्क्वायर। स्क्वायर हटा के रूट आपको यहाँ पे लगा देना है तो जीरो ही मिलेगा। फिर सिंपल सी बची हुई यहाँ पे calculation two A is equal to B plus का सी आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। देखो बच्चों मेरी कोशिश यही है ज़्यादा से ज़्यादा कम से कम समय में अच्छे से अच्छे क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड करा सकूँ। तो क्वेश्चन देखिए अगला क्या है, आपको इक्वेशन ऐसे भी गिवन हो सकते हैं और आपसे बोलेगा solve for the x, x की वैल्यू के लिए आप इसको सॉल्व करिएगा। ठीक है, तो देखो रूट में अगर वैल्यू गिवन है तो आपको वन साइड कर लेना है क्वेश्चन को। ठीक है, फिर क्या करना है, बोथ साइड आप स्क्वायर करोगे, स्क्वायर करने के बाद आपका क्या होगा, यहाँ से रूट कैंसिल हो जाएगा, यहाँ स्क्वायर रह जाएगा, आइडेंटिटी आपको यहाँ पे ओपन करनी है, फिर आपको सिंप्लीफाई करना है इधर उधर ले जाकर ट्रांसफॉर्मेशन मेथड से। ओके, फिर आपको एक Quadratic Equation मिलेगा, Quadratic Equation को जब आप सॉल्व करोगे तो आपको यहाँ पे इजीली आप एक्स की वैल्यू फाइंड कर सकते हो, x is equal to three by two and seven. Okay, तो नेक्स्ट पढ़ते हैं आगे बचे हुए क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका, ये देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है क्वाड्रेटिक फॉर्मूले का यूज करके और लगातार कंटिन्यू हर बार पूछा गया, ठीक है। तो क्वेश्चन आपका है four under root three x square plus का फाइव एक्स माइनस का टू अंडर रूट थ्री। इसके लिए आपको एक्स की वैल्यू बतानी है, फैक्टर आपको यहाँ पे करने हैं। तो आप जब भी रूट में अगर इक्वेशन गिवन होगा और आपको उसके फैक्टर करने हो तो आपको मैं सजेशन यही दूंगा, आप सिर्फ क्वाड्रेटिक फॉर्मूला ही वहाँ पे यूज़ करिएगा। क्वाड्रेटिक फॉर्मूला आपका होता है x is equal to minus का b plus minus under root b square minus का four a c upon two a. आपका ए यहाँ से कितना आ गया फोर अंडर रूट टू, बी आपका यहाँ से फाइव हो गया, सी आपका माइनस का टू अंडर रूट थ्री। तो ये जो हमारा होता है डिस्क्रिमिनेंट तो होता है डी, अगर मैं इसको डी लिखता हूँ तो फॉर्मूला मेरा बन जाएगा माइनस का b plus minus under root d upon two a. तो मैं पहले डी को यहाँ पे सॉल्व कर ले रहा हूँ, ठीक है। बी आपका कितना था फाइव था, फोर ऑलरेडी फॉर्मूले में था, ए के प्लेस पे फोर अंडर रूट थ्री, सी के प्लेस पे माइनस का टू अंडर रूट थ्री। जब आप सॉल्व करोगे तो डी आपको वन ट्वेंटी वन मिलेगा। तो आपने क्या किया यहाँ पे वन ट्वेंटी वन में पुट कर देना, वन ट्वेंटी वन आपका इलेवन का होता है। तो हमारा बना x is equal to minus five plus minus under root eleven upon eight under root three. फिर क्या करना है आपको one time plus one time minus यहाँ से ले लेना, एक बार हम यहाँ से प्लस का साइन लेंगे प्लस इलेवन, एक बार हम यहाँ पे माइनस का साइन लेंगे, तो you will get six upon under root eight upon three and minus का sixteen upon eight under root three. जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो देख लीजिएगा root three by four and minus का two under root three upon three. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं आगे और क्वेश्चंस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देख लीजिएगा किस तरीके से आपसे Quadratic Equation वहाँ पे आपसे सॉल्व करा सकता है। तो देख लीजिए, अगर इस तरीके का क्वेश्चन बनेगा तो आपको क्या करना, सबसे पहले आपको एलसीएम लेना है, एलसीएम लेने के बाद ये टर्म यहाँ जाएगा, ये वाला टर्म इधर आने वाला है, ठीक है। माइनस ओपन करोगे तो एक्स एक्स आपका कट जाएगा, माइनस का सेवन माइनस का फोर आपका इलेवन हो गया। डिनोमिनेटर में जो टर्म थे उनका आपने मल्टीप्लाई कर लिया तो x square minus three x minus का ट्वेंटी एट। ओके, इलेवन यहाँ पे हो गया, इलेवन से आपका इलेवन यहाँ पे कट हो गया, थर्टी इधर जाएगा माइनस का थर्टी, ये वाला टर्म इधर जाएगा वन के साथ, तो सेम यही टर्म रहेगा। तो एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स प्लस का टू आपको यहाँ पे मिलेगा। फिर आपको इजीली कैलकुलेशन, फिर तो फैक्टर आपको करना आते ही होंगे। तो एक्स की जो वैल्यू मिलेगी दोस्तों वो आपको मिलेगी वन और टू। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और क्वेश्चंस की तरफ। देखो बच्चों, एग्जाम में कम समय में बचा हुआ है और अच्छी तैयारी आपको करनी है कम से कम समय में, तो आप ऐसे ही क्वेश्चन करिए, इससे अलग आपको वहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। ये आपके लॉन्ग शॉर्ट दोनों मिलेंगे। ऑब्जेक्टिव में तो काफ़ी आसान क्वेश्चन वहाँ पे आने वाले हैं। तो क्वेश्चन देखिए, एट वर्ड प्रॉब्लम से लिया है हमने। A train travels 180 kilometre at a uniform speed. हमने यूनिफॉर्म स्पीड को मान लिया एक्स, वो एक्स से वो चल रही है और डिस्टेंस कितनी कवर कर रही है 180 यहाँ लिख लिया, ठीक है। If the speed had been 9 kilometre more, अब क्या कह रहा है, जो इसकी स्पीड है वो आपने 9 किलोमीटर बढ़ा दी, यानी कि अगर वो पहले एक्स से चल रही थी अब वो एक्स प्लस नाइन से चलेगी। ओके, और वही आपको बोला गया फिर if would have taken a one hour less for the same journey, 180 को कवर करने के लिए, यानी कि उसी डिस्टेंस को कवर करने के लिए अब क्या करती है ये ट्रेन, एक घंटे कम लेती है। ऑब्वियस सी बात है, अगर आप इसकी स्पीड को एक्स से 9 बढ़ा दोगे, 9 और बढ़ा दोगे तो तेज चलने लगेगी ना। जो सेकंड टाइम में जो जो दूसरी बार जब चलेगी स्पीड बढ़ाने के बाद उस कंडीशन में टाइम ये कम लेगी, यानी कि हमारा क्या होगा, पहले वाले का जो टाइम है वो ज़्यादा रहेगा क्योंकि स्पीड उसकी कम है, सेकंड वाले की स्पीड ज़्यादा है तो कम समय में पहुंच जाएगी। तो यानी कि हम बोलेंगे टी वन और टी टू का जो डिफरेंस है वो आपका वन दे रखा है। अगर हमारा टी टू ज़्यादा टाइम होता तो टी टू को पहले लिखते। टी वन कौन सा टाइम है, पहली कंडीशन में जिसकी स्पीड एक्स थी। अब आपको स्पीड वाले फॉर्मूले से speed is equal to distance upon time से टाइम is equal to क्या हो जाता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो डिस्टेंस आपकी तो वन एट्टी है दोनों केसेस में, पहले केस में स्पीड आपकी एक्स है, सेकंड में एक्स प्लस नाइन है। फिर आपको यहाँ से देखो वही Quadratic Equation आप यहाँ पे उनको सॉल्व करना है। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे सॉल्यूशन देख लीजिएगा, क्रॉस मल्टीपल एलसीएम लेने का तो एक्स की वैल्यू थर्टी सिक्स और माइनस का फोर्टी फाइव यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन आपका ये भी वर्ड प्रॉब्लम से हमने लिया हुआ है। The sum of two numbers is nine, दो नंबरों का जो सम है वो आपका नाइन है। अगर मैं पहला नंबर एक्स मान लेता हूँ, दूसरा नंबर मेरा नाइन में से तो एक कम होके निकलेगा। मतलब अगर दो नंबरों का सम एक्स नाइन है तो पहला अगर मैंने एक्स मान लिया तो दूसरा मेरा नाइन माइनस एक्स होगा, ठीक है। अब बोला है सम ऑफ their reciprocal, इनके रेसिप्रोकल का जो सम है वो वन बाई टू है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे फॉर्म बना ली, फिर आप एलसीएम ले लीजिएगा तो आपको यहाँ पे मिलेगा nine upon nine x minus का x square equal to one by two. फिर देखिए वही आपको सॉल्व करना है, एक्स की वैल्यू आपको थ्री और सिक्स मिलेंगी। पहला नंबर अगर हम थ्री लेते हैं तो दूसरा हमारा क्या आएगा, नाइन माइनस का थ्री यानी कि सिक्स। तो इस तरीके से आपको इन क्वेश्चंस को ऐसे सॉल्व करना है। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन आपका ये है, the three consecutive integers are such that sum of square of the first and the product of the other two is forty six, find the integer. इसने बोला थ्री इंटीजर्स आपको लेने हैं कंसेक्यूटिव, यानी कि n, n plus one, n plus two, ठीक है। इसने बोला है the sum of square of first, पहले वाले का स्क्वायर और ला, लास्ट के दोनों के प्रोडक्ट का जो सम है वो आपका फोर्टी सिक्स है। तो देखिए एन स्क्वायर पहले का होगा, दोनों का प्रोडक्ट आपने यहाँ पे लिख लिया। फिर आपको देखो फिर से वही यहाँ पे Quadratic Equation मिलने वाली है। तो सॉल्यूशन देख लीजिए, एन आपका होगा फोर, हम माइनस का इलेवन बाई टू को नहीं लेंगे क्योंकि पॉजिटिव इंटीजर की बात हो रही है। तो एन फोर हो गया, तो आपके नंबर कौन कौन से हो गए फिर n four, n plus one five, n plus two six. Okay, तो चलिए बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ। तो जो लास्ट क्वेश्चन आपका है नेचर ऑफ रूट से आपसे पूछा जा सकता है, देख लीजिए यहाँ पे मैंने सॉल्यूशन इसको कर रखा है। तो चलिए मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ। नेचर ऑफ रूट्स आपको बताना है Quadratic Equation के, ये आपसे शॉर्ट में टू मार्क्स में या फिर वन मार्क्स में आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। नेचर ऑफ रूट्स के लिए आपको तीन कंडीशन याद रखनी है। डिस्क्रिमिनेंट यानी कि डी, अगर डी की वैल्यू जीरो आती है तो रूट्स आपके इक्वल एंड रियल होंगे। अगर डी की वैल्यू जीरो से बड़ी आती है तो रूट्स आपके रियल तो होंगे लेकिन इक्वल नहीं होंगे। अगर डी की वैल्यू अगर आपकी जीरो से छोटी आ जाए तो रूट्स आपके क्या होंगे, इमेजनरी होंगे। तो Quadratic Equation आपको गिवन था एक्स स्क्वायर माइनस का सिक्स एक्स प्लस का नाइन, तो आप डिस्क्रिमिनेंट निकालिए बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी, बी आपका माइनस सिक्स, सी आपका नाइन, ए आपका वन यहाँ पे रख देना है। तो जो डी की वैल्यू आपकी जीरो आ रही है, अगर हमारी डी की वैल्यू जीरो आ रही है तो रूट्स हमारे क्या होंगे, रियल एंड इक्वल। तो नेचर ऑफ रूट से भी आपसे वहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है। तो ये थे आज के हमारे चैप्टर फोर के लिए इलेवन क्वेश्चन। इसी तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जाता है, आप इन्हीं क्वेश्चंस का प्रिपरेशन करिएगा और इसके सराउंडिंग आप अपने क्वेश्चन लगाइए, पक्का आपको देखने को वहाँ पे मिलेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Take care and wait for the next video and wish you very all the best for the upcoming exam for class 10th and also with the class 12th. Thank you.